फर्स्ट बाइट की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स, आबूलेन, मेरठ।
प्रतापगढ़ जिले में congress नेताओं पर कराए गए मुकदमों के खिलाफ आज प्रदेश में congress ने सड़क पर उतर आई है। पार्टी कार्यकर्ताओं ने मुकदमों का विरोध करते हुए धरना प्रदर्शन करते हुए दर्ज मुकदमे वापस लेने की मांग की। मेरठ जिला मुख्यालय पर भी जोरदार प्रदर्शन किया गया। दरअसल लालगंज में bhajpa सांसद sangamlalgupta और congress नेता pramodtiwari के बीच 2 दिन पहले गरीब कल्याण मेले के दौरान विवाद हो गया था। विवाद बढ़कर हाथापाई तक जा पहुंचा था। दोनों नेताओं के समर्थक भी आपस में भिड़ गए थे। करीब 1 घंटे तक चले बवाल में pramodtiwari के साथ भी धक्का मुक्की हुई थी। दोनों नेताओं के समर्थकों को भी चोटें आई थी। इसके बाद पुलिस ने यह आयोजन स्थगित करा दिया था। इस घटना के बाद pramodtiwari और aradhnamishra समेत 27 नामजद और 50 अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमे दर्ज किए गए थे। जिला मेरठ congress कमेटी के अध्यक्ष avnishkajla ने आज मेरठ जिला मुख्यालय पर धरना प्रदर्शन किया। इस मौके पर avnishkajla ने यह जानकारी दी।
मेरा नाम avnishkajla है, मैं जिला congress कमेटी का अध्यक्ष हूँ मेरठ। पिछली 25 तारीख में प्रतापगढ़ जिले में जिस तरीके से congress पार्टी के नेताओं पे, pramodtiwari जी, aradhnamishra और अन्य congress समर्थकों पे जो योगी सरकार ने मुकदमे लगाए हैं, इसकी congress पार्टी घोर निंदा करती है। वो अपनी नाकामी छुपाने के लिए केंद्र और प्रदेश की इस तरीके के कृत्य को अंजाम दे रहे हैं। जो काम जनता के बीच में जाने के करने थे, जिससे कि नेता जनता के बीच में ना जाए, उन पे मुकदमे लगा के congress कहीं ना कहीं ये सरकार उन्हें रोकना चाहती है। प्रियंका जी की रैली का पूरे उत्तर प्रदेश में एक रोड मैप तैयार हो रहा है, जो पूरे उत्तर प्रदेश में एक महीने का पूरा चार्ट, जहां से प्रियंका जी शुरुआत करेंगी, पूरे उत्तर प्रदेश का एक चार्ट बन रहा है, जिसे लेकर एक पूरा प्रारूप नए सिरे से तैयार किया जा रहा है। संभावित अक्टूबर के दूसरे या तीसरे सप्ताह में मेरठ में रैली होगी। लगभग हमारे pramodtiwari, aradhnamishra और 10-15 हमारे जो कार्यकर्ता है, उसके अलावा अज्ञात काफ़ी लोगों में मुकदमा दर्ज किया गया है। हाथापाई तो की नहीं है, पूरी वीडियो वायरल है, पूरी वहाँ की घटना के बारे में प्रशासनिक के लोग थे वहाँ तो, जो बल्कि हमारी नेता aradhnamishra मोना ने उनके आने पर, सांसद के आने पर सीट उन्हें छोड़ के खुद उन्हें निमंत्रण दिया, लेकिन उनके समर्थकों ने गुंडाई करी, हाथापाई करने का काम, पूरे कार्यक्रम को अव्यवस्थित करने का काम उनके लोगों ने किया।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए firstbytetv। नमस्कार।